Hello friends, welcome to the Devgun classes, the educational and professional classes for all. Government exam के प्रिपरेशन करने वाले कैंडिडेट्स हों या स्कूल के स्टूडेंट्स हों, हमारा जो चैनल है सभी के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे हमने NCERT का रेफरेंस लिया हुआ है। सारे पॉइंट्स यहाँ पे NCERT के ही इंक्लूड किए गए हैं। तो जो हमारा ये चैनल है जो है सभी के लिए बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। आज जो है हम क्लास 6 का Ch-13 करने वाले हैं, जिसका नाम है fun with Magnet. इस चैप्टर में हम मैग्नेट से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। आप जो है आज बहुत सारी इंटरेस्टिंग फिनोमेनास को जो मैग्नेट से रिलेटेड है, हमारे डेली लाइफ में जिसका यूज़ है, उसको आप जानने वाले हैं। इससे पहले की वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपने इस चैप्टर को।
Magnet is a material और ऑब्जेक्ट। मैग्नेट एक मटेरियल है, ऑब्जेक्ट है that has a property of attraction, जिसके अंदर अट्रैक्शन और पुल की प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, अट्रैक्शन और pull force for ferromagnetic materials like iron, cobalt, nickel. Ferromagnet क्या होता है? फेरोमैग्नेटिक वो मटेरियल होते हैं जिसके अंदर ये फीचर होता है कि वो एक नेचुरल मैग्नेट में बदल सके, यानी कि वो सब्सटेंस जैसे कि आयरन, कोबाल्ट, निकिल, इनके अंदर ये फीचर होता है कि वो अपने आप को जो है एक नेचुरल मैग्नेट में कन्वर्ट कर सकें जब वो मैग्नेट के संपर्क में आए। ठीक है, तो जो मैग्नेट है उसके अंदर अट्रैक्शन होता है, पुल होता है, किसको अट्रैक्ट करने के लिए? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को। और वो है कौन कौन से? आयरन है, कोबाल्ट है, निकिल है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये आपको एग्जाम्पल में पूछ सकते हैं कि फेरोमैग्नेटिक मटेरियल कौन कौन से होते हैं, या आपको ये भी पूछ सकते हैं कि फेरोमैग्नेटिक क्या होता है। तो एक एक पॉइंट को अच्छे से समझ के चलिएगा। Magnets attract ferromagnetic material like iron toward it. Magnet also attract and repel other magnets. जो मैग्नेट हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और रिपेल भी करते हैं। ठीक है, यानी कि एक दूसरे को अपनी तरफ खींचते हैं और एक दूसरे से दूर भी जाते हैं। ठीक है, application of attraction property of magnet in day to day life are. अब देखिए मैग्नेट का फंडा इतना इंटरेस्टिंग है, देखिए हमारी डे टू डे लाइफ में यूज होता है। एक ऐसा ही इंटरेस्टिंग फंडा है रेफ्रिजरेटर का डोर। जब हम रेफ्रिजरेटर के डोर को खोलते हैं चीज़ें लेने के लिए, चीज़ें रखने के लिए, तो हम डोर को अगर दूर से ही छोड़ दें तो आप देखेंगे कि वो जाके एकदम लॉक हो जाता है अपने आप से, क्योंकि उसके अंदर मैग्नेट का मैकेनिज्म है जो अट्रैक्ट कर लेता है किसे, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को। पेंसिल बॉक्स में देखा होगा आपने, पर्स में भी देखा होगा कि जो एकदम अट्रैक्शन के साथ अट्रैक्ट करके जो है वो जो है बंद हो जाते हैं। ठीक है, क्योंकि उनके अंदर क्या होता है, मैग्नेटिक क्लोजर बटन्स होते हैं, आयरन्स होते हैं, ठीक है, जो उसको क्या करता है, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट करके उसे क्लोज कर देता है, ठीक है। तो ये डेली, डेली लाइफ का और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग फंडा है, ठीक है। तो मैग्नेट का इसलिए हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। देखिए यहाँ पे आयरन नेल जो है, ये जो आप देख रहे हैं इसको हम हॉर्सशू बोलते हैं, घोड़े की नाल, ठीक है। घोड़े की नाल का शेप है, इसलिए ये जो आपका मैग्नेट है ये हॉर्सशू कहलाता है। देखिए इसने कोबोल्ट को, ये आयरन नेल्स को अपनी तरफ क्या किया, अटैक कर लिया है, ठीक है। रेफ्रिजरेटर के डोर में देखेंगे आप मैग्नेट होता है, magnet on the edge so that they can close automatically. इसीलिए आप, अ, जो फ्रिज के डोर को क्लोज भी नहीं करेंगे तो भी वो अपने आप क्लोज हो जाता है, ठीक है। पर्स में भी आपने देखा होगा ये जो लॉक होता है ये कैसे अट्रैक्शन के साथ पर्स को लॉक करता है। तो इन सब में जो है आपका मैग्नेट का ही मैकेनिज्म है। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि मैग्नेट की डिस्कवरी कैसे हुई और किस टाइप के मैग्नेट्स होते हैं और उसमें जो उनके जो पार्ट्स हैं जिनको हम पोल्स बोलते हैं इसके बारे में, ठीक है। देखिए magnet are said to be discovered by a shepherd name Magnes of ancient Greece. Greece का एक शेफर्ड था जिसने, इसका नाम है मैग्नेज, जिसने क्या किया था, इस मैग्नेट को डिस्कवर किया था। कैसे किया था? Magnes has an iron and stick, उसके पास एक आयरन लोहे की स्टिक थी, ठीक है, which got attracted by a rock on hill. The rock made of magnetite which contain iron, ठीक है। क्या है, जो शेफर्ड्स होते हैं जो हिली एरिया में रहते हैं वो हिल्स पे चढ़ने के लिए एक जो है आयरन स्टिक का यूज़ करते हैं, ताकि क्योंकि जो वो रॉक्स पे चढ़ते हैं तो रॉक्स जो है वो मैग्नेटाइट होते हैं जिसके अंदर जो है क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। तो ये जो आयरन स्टिक ये लोग यूज़ करते हैं ना उस रॉक पे चढ़ने के लिए, तो क्या होता है आयरन स्टिक जो है वो मैग्नेट से क्या हो जाती है, अटैच हो जाती है, तो उनको जो है गिरने का यानी कि एक्सीडेंट का चांस कम होता है, ठीक है। तो मैग्नेटाइट के अंदर जो है क्या है आपका आयरन है, ठीक है। There are two types of magnets. Magnet जो है टू टाइप्स के हैं, एक आपका नेचुरल हो गया और एक आपका आर्टिफिशियल हो गया, ठीक है। जो नेचुरल है वो जो है मैग्नेटाइट का बना हुआ है जो नेचर में फाउंड होता है, मैग्नेटाइट यानी रॉक्स के फॉर्म में जो हिल्स पे मिलते हैं। दूसरा है आपका आर्टिफिशियल जो प्रिपेयर किया जाता है using various process and with the help of iron, जो आयरन की हेल्प से बनाया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे आर्टिफिशियल मैग्नेट इंक्लूड, अब वो आर्टिफिशियल मैग्नेट है कौन कौन से, एक बार होगा, एक हॉर्स शू, एक सिलेंड्रिकल, बॉल एंडेड मैग्नेट्स, ये इस टाइप के मैग्नेट्स हैं जो ह्यूमन मेड हैं, जो आयरन का यूज़ करके बनाया जाता है, ठीक है। अभी मैंने बताया था जो फेरोमैग्नेटिक होते हैं उनके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो आयरन, अ, कि वो मैग्नेट में कन्वर्ट हो जाए, इसीलिए आयरन्स का यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल मैग्नेट्स बनाने में, ठीक है। अब मैग्नेट जो है उसके जो है टू एंड्स होते हैं, टू एंड्स, उसे हम पोल्स कहते हैं, ठीक है। एक एंड ये होगा, एक एंड ये होगा। ये हॉर्स शू की बात आ गई। और ये आपका बार की शेप में है, इसे हम बार मैग्नेट कहते हैं। यहाँ पे एक तरफ ये एंड, एक तरफ ये एंड, ठीक है। तो दो एंड्स होते हैं, एक को हम बोलते हैं साउथ और एक को हम बोलते हैं नॉर्थ, ठीक है। जब आपका मैग्नेट एनवायरनमेंट में फ्री है, खुला पड़ा हुआ है, तो हमेशा उसके अंदर एक फीचर होगा, वो ये होगा कि जो नॉर्थ है ना, नॉर्थ डायरेक्शन में नॉर्थ पोल ही होगा। कहने का मीन्स ये है कि जो आपका मैग्नेट है उसका जो नॉर्थ पोल है हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन में अट्रैक्ट करेगा, नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ टर्न होगा, और जो साउथ पोल है वो हमेशा साउथ की डायरेक्शन में होगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, in a free suspended magnet the end of the magnet that points toward the north is called north seeking end और north pole. The other end of the magnet that points toward south is called south seeking end और south pole. South seeking end भी कहा जाता है या साउथ पोल भी कहा जाता है। साउथ पोल साउथ की तरफ पॉइंट करेगा और नॉर्थ पोल नॉर्थ की तरफ। इसी मैकेनिज्म को बहुत ही इंटरेस्टिंग फंडे के लिए हम यूज़ करते हैं, जिसको मैं अभी आपको आगे बताने वाली हूँ, ठीक है। तो देखिए, magnetic and non magnetic materials कौन कौन से हैं। Materials which get attracted toward magnet are called magnetic material. जो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाए वो मैग्नेटिक मटेरियल है, जैसे कि आयरन, निकल एंड कोबाल्ट, जो मैंने अभी बताया था आपको। और जो ना हो, do not attract toward the magnet are called non magnetic, जिसका एग्जाम्पल है पेपर, वुड, प्लास्टिक, ठीक है। तो ये दो टाइप्स के मटेरियल्स होते हैं, कुछ मैग्नेटिक हैं, कुछ नॉन मैग्नेटिक हैं। कुछ आपको आयरन की तरफ अट्रैक्ट, कुछ मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट होंगे और कुछ नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आयरन की जो फिलिंग्स रखी गई है वो यहाँ पोल्स देखो कैसे अटैच हो गई है, ठीक है। यहाँ पे लेस है और यहाँ पे कोई भी नहीं है, तो ये अट्रैक्शन दिखा रहा है। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, ठीक है। तब तक के लिए कीप स्माइलिंग, ठीक है। Thank you so much.